हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका अपने परिवार career update by engineer में। मैं हूं रंजन राज। उम्मीद करता हूं आप सभी बेहतर होंगे, स्वस्थ होंगे, बेहतरीन तरीके से आप लोग अपनी तैयारी कर रहे होंगे। तो सभी भाइयों का, सभी दोस्तों का स्वागत है आज की क्लास में। जल्दी से भाई आप लोग एक बार हमारे साथ जुड़ जाएंगे और उसके बाद हम लोग अपनी क्लास को शुरू कर रहे होंगे। जैसा कि आपको पता है, RRB ALP और जो टेक्नीशियन की परीक्षा है उसके लिए हम लोग यहाँ पर महत्वपूर्ण प्रश्नों की श्रृंखला डिस्कस करते हैं। तो आज हमारा इक्कीसवां लेक्चर है, ठीक है, और हम लोग इसमें 30 क्लास की श्रृंखला करने वाले हैं सिंपल बेसिक लेवल पे। देन उसके बाद हम लोग कुछ 8 से 10 क्लास जो है वो एडवांस लेवल के प्रश्नों की रखेंगे, ठीक है भाई। तो इसके पहले की अगर आप क्लास देखना चाहते हैं तो इसके पहले की क्लासेज आपको प्लेलिस्ट में मिल जाएंगी, आप वहां से देख सकते हैं, ठीक है। आगे बढ़ने से पहले मैं बता दूं भाई, जो कोर्स है हमारा वो आ चुका है हमारे एप्लीकेशन पर। बहुत ही कम नॉमिनल प्राइस में मास्टर बैच हम लोग लाए हैं। फिटर से रिलेटेड पर किसी भी परीक्षा की आप तैयारी कर रहे हो उसमें ये क्या होगा, लाभदायी होगा। क्लासेस शुरू हो चुकी हैं, आप ज्वाइन कर सकते हैं। जो हमारे चैनल का नाम है वही हमारे ऐप का भी नाम है, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। चलिए आइए अब शुरू करते हैं पहले प्रश्न की तरफ, ठीक है भाई। चलिए शिवानी हमारे साथ जुड़ चुके हैं, आशीष, नीरज, रवि, हिमांशु, ठीक है। चलिए गोलू राज, ढेर सारे बच्चे हमारे साथ जुड़ चुके हैं भाई, सभी को गुड आफ्टरनून, सभी का स्वागत है। अब देखिए पहला प्रश्न आपसे क्या पूछा कि जो टम्बलर गियर का प्रयोग है वो कहां पर किया जाएगा भाई, बताइए। टम्बलर गियर का प्रयोग कहां पर किया जाएगा, ठीक है। शेपर में, shaper machine, milling machine, lathe machine या ब्रोचिंग मशीन, ठीक है। तो आप क्या कहोगे, जो टम्बलर गियर का प्रयोग है कहां पर किया जाएगा, लेथ मशीन में किया जाएगा। मैं आपसे कहूं भैया जो टम्बलर गियर है, टम्बलर गियर है, ठीक है, ये कैसा गियर है, तो आप कहोगे जो टम्बलर गियर है ये स्पीड चेंजिंग, स्पीड चेंजिंग या रिवर्सिंग गियर है, रिवर्सिंग गियर, ठीक है। गति को क्या करेगा, चेंज कर सकता है, साथ ही साथ रिवर्स भी कर सकता है, रिवर्सिंग गियर है। अब लेथ में ये प्रयोग किया जाएगा तो लेथ में क्या काम करेगा भाई बताइए, ठीक है। लेथ में क्या काम करेगा, तो आप क्या कहोगे, जो आपका लीड स्क्रू है, lead screw and feed rod, feed rod की जो दिशा है उसको क्या करता है, बदलता है, दिशा को बदलता है। साथ ही साथ जो रिवर्सिंग कर रहे हैं, रिवर्सिंग भी है और स्पीड चेंजिंग भी है, स्पीड ही क्या करेगा भाई, चेंज करेगा। तो कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा, ऑप्शन सी आपका लेथ मशीन जो हो जाएगा सही हो जाएगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। बताइए नीचे दी गई की में से कौन सी, कौन सी की है जिसका ऊपरी भाग क्या होता है भाई, समतल, तथा निचला भाग क्या होता है, अर्ध गोलाकार होता है। वुडरफ की है, फीदर की है, हैलो सैडल की है या जिब हेड की है। जल्दी जल्दी आप प्रश्नों का जवाब देंगे, जल्दी जल्दी भाई क्या करेंगे, प्रश्नों का जवाब देंगे।
अब देखो अगर मैं आपसे कहूं जो की है वो इस तरीके की है, की है दोस्त कैसी है, इस तरीके की, तो ये कैसी की कही जाएगी, इस तरीके से की है, तो ये कैसी की कही जाएगी? आप कहोगे सर ये जो कही जाएगी ये कैसी की कही जाएगी, वुडरफ की। कौन सा की कहेंगे भाई, वुडरफ। तो यही आपसे प्रश्न में पूछा है, किसकी, वुडरफ की, ठीक है। तो कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए आपका यहाँ पर सही हो जाएगा। अब देखिए यहाँ जो फिगर में आपको भाई वुडरफ की दिखाई गई है। सबसे पहले अगर मैं की का कहूँ, हालांकि सारी चीजें मैं आपको कई बार बता चुका हूँ, लेकिन कुछ नए बच्चे भी जुड़ते हैं। अगर मैं की की बात करूं तो की दोस्त देखो दो प्रकार की होती है, पहले मुख्यतः शंख की और दूसरी आपकी क्या होती है, सैडल की, ठीक है। दूसरी आपकी होती है सैडल की। शंख की के अंतर्गत आपका जो कई प्रकार की की आती है, जिसमें आपका प्लेन टेपर की, ठीक है, प्लेन टेपर की हो गया, ठीक है, इसी में आपका राउंड टेपर की हो गया, राउंड टेपर की, इसी में आपका आता है जिब हेड की, जिब हेड की, इसी में आपका आता है वुडरफ, ठीक है, और इसी में आपका आता है फीदर की। क्या आता है भाई, फीदर की। इसी में आपका क्या आता है, फीदर की। सैडल की को फिर हम लोग दो भागों में बांटते हैं, एक होता है आपका फ्लैट सैडल की, फ्लैट सैडल की, और दूसरा क्या होता है, दूसरा आपका होता है हालो, हालो सैडल की, ठीक है। तो इतने जो क्लासिफिकेशन है जो आपको पढ़ने होते हैं। अब अगर मैं आपसे भाई यही प्रश्न पूछूं कि जो प्लेन टेपर की है तो कुछ ना कुछ इसमें क्या होगा दोस्त, टेपर होगा, तो टेपर भी आपको याद रखना है। प्लेन टेपर की में जो टेपर होता है वो कितना होता है, one is to hundred. Round taper की में जो टेपर होता है कितना होता है, one is to fifty. Jib head की में जो टेपर होता है वो कितना होता है, वन इज टू हंड्रेड. मैं छोटा छोटा लिख रहा हूं, आप इसको क्या करना भाई समझ जाना, कितना होगा, वन इज टू हंड्रेड होगा, ठीक है। चलिए चलिए भाई, अब देखिए यहाँ पर क्या है, जो वुडरफ की है तो ये कैसे, इसमें भी टेपर होगा लेकिन कुछ स्पेसिफाइड नहीं है। फीदर की से आपको क्या याद रखना है कि फीदर की में कोई टेपर नहीं होता। क्या होता है आप इसे, ये प्रश्न है, फीदर की में कोई टेपर नहीं होता, फीदर की में कोई टेपर नहीं, कोई टेपर नहीं। फीदर की में क्या होता है भाई, कोई टेपर नहीं होता है। यानी कि जैसे कि देखो, अच्छा मैं आपसे पूछूं, एक प्रश्न और पूछूं कि भाई बताओ जो प्लेन टेपर की रहती है, प्लेन टेपर की बताओ इसमें जो टेपर रहता है वो कहां पर रहता है, इसकी थिकनेस में रहता है कि इसकी जो है विड्थ में रहता है। मैं आपसे कहूं भैया जो प्लेन टेपर की है, प्लेन टेपर की इसमें जो टेपर रहता है वो कैसे रहता है भाई बताओ, कैसे रहता है बताओ। तो आप क्या बताओगे भाई, टेपर जो रहता है वो हाइट में रहता है। टेपर क्या रहता है, टेपर इन हाइट या थिकनेस आप इसको कह सकते हो, हाइट या थिकनेस, यानी कि ऊंचाई या मोटाई में इसके क्या होता है, टेपर होता है। जबकि अगर हम लोग क्वार्टर की बात करें, ठीक है, आपने एक समझिए, जैसे कि मैं आपको बता दे रहा हूं एक पेज करके, जैसे कि अगर आप फास्टनर की बात करोगे, अभी फास्टनर ही हमारा चल रहा है हमारे बैच में फास्टनर, तो फास्टनर की अगर आप बात करोगे भाई, तो जैसे कि आपका सबसे पहले तो आपका की हो गया, ठीक है, आपका रिवेट हो गया, ठीक है, आपका कॉटर हो गया, पिंस हो गए आपकी जो पिंस होती हैं, इसमें आपका नट एंड बोल्ट हो गया, नट एंड बोल्ट हो गया, इसमें आपका क्या हो गया भाई, स्टड हो गया, इसमें आपका क्या हो गया, स्प्रिंग हो गया, और इसमें आपका क्या हो गया, वाशर हो गया। तो ये सभी क्या है, ये सभी हमारे फास्टनर हैं, यानी कि बंधक हैं। अब देखिए क्या है, जैसे कि अगर की की बात करें तो कुछ ऐसे ही सिंपल प्रश्न आपसे बता दे रहा हूं कि जो आपसे परीक्षाओं में लगातार पूछे जाते हैं। की का क्लासिफिकेशन आप देख चुके हैं, की कैसे लगाई जाती है, तो आप कहोगे शाफ्ट के अक्ष के समांतर, ठीक है, शाफ्ट के अक्ष के कैसे लगाई जाती है भाई, समांतर लगाई जाती है। जबकि जो क्वार्टर है वो क्वार्टर आपने देखा होगा कुछ ऐसा बना होता है किताबों में, इस तरीके से आपने देखा होगा, इस तरीके से। ये क्या होता है, क्वार्टर। और आपकी शाफ्ट कैसी होती है, ऐसी होती है। कैसी होती है भाई, जो शाफ्ट होती है वो ऐसी होती है। यानी कि जो क्वार्टर है ये क्या है दोस्त, ये है क्वार्टर। किसका है, क्वार्टर है। क्वार्टर किसका बना होगा, तो आप कहोगे माइल्ड स्टील या एलॉय स्टील का बना होगा। मटेरियल आप क्या कहोगे, इसमें कह सकते हो माइल्ड स्टील या एलॉय स्टील, माइल्ड स्टील या एलॉय स्टील। और आप इसमें क्या लिखोगे, शाफ्ट की, शाफ्ट की अक्ष के लंबवत, अक्ष के लंबवत लगाया जाता है, अक्ष के लंबवत लगाया जाता है, ठीक है। और यही अंतर है क्वार्टर में और किसमें, क्वार्टर में और की में। और क्वार्टर में जो टेपर दिया जाता है वो इसकी चौड़ाई में दिया जाता है, क्या, चौड़ाई में। अगला पॉइंट क्वार्टर से आप क्या लिखोगे, इसमें टेपर क्या दिया जाता है, इसमें टेपर दिया जाता है इसकी चौड़ाई में दिया जाता है, इसमें टेपर इसकी चौड़ाई में दिया जाता है, ठीक है भाई। तो कुछ अभी इतनी प्रश्न आप याद रखिए। एक प्रश्न यहां से पूछता है पिंस में, पिंस में एक आपकी पिन पिन होती है टेपर पिन, ठीक है, टेपर पिन का टेपर आपसे पूछता है तो ये भी आपको याद रखना है। टेपर पिन का जो टेपर होता है वो क्या होता है, वन इज टू फिफ्टी। चलेगी भाई, बहुत जल्द क्लास आनी शुरू हो जाएगी एम्प्लॉयबिलिटी की, ठीक है। चलिए चलिए आगे बढ़ा जाए अगले प्रश्न की तरफ। अगला है निम्नलिखित में से किसका उपयोग टूटे हुए स्टड या पेंच को हटाने के लिए किया जाता है। भाई यहाँ स्टड पुलर कर लो, यहाँ पे स्टड एक्सट्रैक्टर कर लो, स्टड एक्सट्रैक्टर। तो, तो उत्तर पता ही चल गया होगा कि निम्नलिखित में से किसका उपयोग, निम्नलिखित में से किसका उपयोग, ठीक है, निम्नलिखित में से किसका उपयोग टूटे हुए स्टड या पेंच को हटाने के लिए, पेंच को हटाने के लिए किया जाता है? तो आप क्या होगे, क्या कहोगे? स्टड एक्सट्रैक्टर का उपयोग किया जाता है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते, चलिए आगे बढ़ते हैं। निम्नलिखित में से क्या नट बोल्ट स्क्रू आदि के सपोर्ट में लगा होता है? बताइए भाई, अगर आपका नट बोल्ट या कहीं पर लगा है या स्क्रू लगा है तो उसका सपोर्ट करने वाला जो पार्ट है वो कौन सा होता है? कपलिंग होता है तो आप कहोगे नहीं। कपलिंग क्या काम करता है? कपलिंग दो शाफ्ट को जोड़ने का काम करता है। क्या करता है भाई? कपलिंग क्या करता है? दो शाफ्ट को क्या करता है? जोड़ता है। कपलिंग दो शाफ्ट को जोड़ता है। ठीक है, वाशर क्या काम करेगा? तो वाशर जो है, जो बियरिंग सरफेस है, जैसे कि मान आप मान के चलो आप नट बोल्ट लगा रहे हो, तो जो बियरिंग सरफेस है, बियरिंग क्षेत्रफल है, सतह का जो क्षेत्रफल, बियरिंग सतह का क्षेत्रफल, बियरिंग मतलब जिस पर लोड है, बियरिंग सतह के क्षेत्रफल को क्या करता है दोस्त? बढ़ाता है। आप यहां पे लिख लो बियरिंग सरफेस एरिया को क्या करता है? इंक्रीज करता है। मैं इसे लिख दे रहा हूं, बियरिंग सरफेस एरिया को क्या करता है? इंक्रीज करता है। ठीक है, चलिए अब की की बात करें तो की क्या करता है भाई? रिलेटिव मोशन को रोकता है। क्या करता है? रिलेटिव मोशन को क्या करता है? रोकता है। की क्या करता है? रिलेटिव मोशन को रोकता है। अब आइए कुछ हम लोग वाशर के बारे में देख लेते हैं। ठीक है भाई, जैसा कि कुछ हम लोग क्या किसके बारे में देख लेते हैं? वाशर। ठीक है भाई, देखो वाशर का जो प्रोडक्शन होता है दो तरीके से होता है। कैसे होता है? दो तरीके से। एक होते हैं आपके मशीन्ड वाशर, एक आपके क्या हो गए भाई, एक आपके हो गए मशीन्ड वाशर जो मशीनिंग प्रोसेस से बनाए जाएंगे, मशीन्ड वाशर। और दूसरे आपके क्या हो गए, दूसरे आपके क्या हो गए दोस्त, दूसरे आपके हो गए by punching, by punching process, by punching process, punching के द्वारा बनाए जाते हैं। अब वाशर देखो कई प्रकार के होते हैं। पहला आपका क्या हो गया भाई, plain washer, plain washer. Plain washer किसका बना होगा? तो आप क्या कहोगे, माइल्ड स्टील का। किसका बना होगा दोस्त? माइल्ड स्टील का। अब माइल्ड स्टील का बना होगा तो भाई कुछ ऐसा ही तो होगा, और बीच में क्या होगा, बीच में इसके होल होगा। किसके बराबर का होल होगा? जिस बोल्ट में इसको सेट करना है उसके बराबर क्या होगा, होल होगा। ठीक है, चलिए भाई अब देखिए क्या है, ये तो हो गया बोल्ट का डायामीटर। किसका डायामीटर हो गया दोस्त? बोल्ट का डायामीटर। एक होता है आपका जो एक्सटर्नल डायामीटर, क्या होता है? एक्सटर्नल डायामीटर। तो पूछता है कि जो प्लेन वाशर का एक्सटर्नल डायामीटर है वो कितना होता है, तो आप क्या कहोगे? Two D plus three M M. और अगर इंच में कहेगा तो आप क्या बताओगे? Two D plus one by eight inch. ठीक है, इंच का सिंबल यहाँ पे बना दिया है तो लिखने की जरूरत नहीं है। इसकी जो हाइट होती है या थिकनेस आप लिखो, थिकनेस, थिकनेस होती है प्लेन वाशर की वो कितनी होती है? Zero point one two five M M, या इसी को आप क्या लिख सकते हो? डी बाई एट। ठीक है, डी बाई एट, जो भी डी बाई एट होगी वही क्या हो जाएगी? थिकनेस हो जाएगी। तो इतना आपको ध्यान रखना है। अगला ध्यान रखना है कि चैम्फरिंग जो इसकी होती है, आप क्या कहो कितने डिग्री पर, तो आप कहोगे chamfered at, chamfered at thirty degree. कितने डिग्री पर चैम्फरिंग होती है भाई इसकी? इसकी जो चैम्फरिंग होती है दोस्त वो कितने डिग्री पर होती है, तो आप कहोगे थर्टी डिग्री पर जो है इसकी चैम्फरिंग होती है। अब आइए आगे बढ़ते हैं दूसरे वाशर की तरफ। जो दूसरा वाशर है दोस्त वो क्या है? दूसरा है आपका जो इंपॉर्टेंट है स्प्रिंग वाशर। ठीक है, दूसरा क्या है? Spring washer. स्प्रिंग वाशर से आप क्या ध्यान रखोगे? स्प्रिंग वाशर देखो कैसा होता है, कैसा होता है भाई, तो देखो इसका एक सिरा ऊपर की ओर इस तरीके से और एक सिरा नीचे की ओर इस तरीके से मुड़ा होता है। तो एक तरह से देखो ये क्या बन गया, एक तरह से ये क्या बन गया भाई, तो एक तरह से ये स्प्रिंग ही तो बन गया, एक तरह से स्प्रिंग ही तो बन गया। तो इसी को हम लोग क्या कहते हैं? स्प्रिंग वाशर। इसका उपयोग कहां पर किया जाता है, तो आप कहोगे कंपन को रोकने के लिए। कंपन यानी कि वाइब्रेशन। पूछा जाता है कि जहां पर वाइब्रेशन होता है वहां पर किस वाशर का उपयोग ज्यादातर किया जाता है, तो आप कहोगे जो स्प्रिंग वाशर है उसका उपयोग जो है किया जाता है। ठीक है, अब यहां पर भी होगा, यहां पर भी क्या होगा भाई, एक डी होगा। तो मान के चलो ये आपका क्या है, डी है। बाहर वाला इसका व्यास कितना होता है, यानी कि जो एक्सटर्नल डायमीटर कितना होता है वो कितना होता है, तो आप कहोगे 1.8 डी। ये सब पूछे जाने वाले प्रश्न है भाई, ये सब क्या है, पूछे जाने वाले प्रश्न है दोस्त, इसको आप क्या करोगे, याद रखो। ठीक है, चलिए अब 1.8 डी आप कहोगे इसकी जो थिकनेस है, बताइए भाई इसकी जो थिकनेस है वो कितनी होगी और इसकी जो हाइट होगी वो कितनी होगी। हाइट, हाइट बताइए वन कॉइल का, किसकी है, वन कॉइल का जो ये वाशर है। अब देखो स्प्रिंग मतलब क्या, स्प्रिंग में देखो जब आप स्प्रिंग बनाते हो तो स्प्रिंग में क्या होती है, इस तरीके से कॉइल्स होती है ना, तो ये क्या है, एक तरह से स्प्रिंग का एक कॉइल ही तो है भाई। ये क्या है, एक तरह से स्प्रिंग का एक कॉइल ही तो है, एक ऊपर मोड़ दिया एक नीचे मोड़ दिया, इसीलिए तो इसका नाम क्या है, स्प्रिंग वाशर है। तो सबसे पहले तो आपको बतानी है इसकी थिकनेस, ठीक है, क्या बकैती कर रहे हो यार तुम लोग, ठीक है, जबरदस्ती क्या बकवास कर रहे हो बेटा, टाइम दे रहे हो तो इधर ध्यान दे लो मेरे भाई, क्या मतलब बकवास करने का। इसमें जीत भी जाओगे तो कुछ नहीं होगा, इसमें जीत भी जाओगे तो कुछ नहीं होगा दोस्त, इधर बस ध्यान दो यार पढ़ाई पे, क्या मतलब है। अगर आप अपना बहुमूल्य समय दे रहे हो तो फिर इधर ध्यान दो ना, क्या मतलब है, ठीक है। चलिए अब यहाँ पे क्या है, जो थिकनेस होती है वो कितनी होती है, 0.1 डी। भैया बताओ जो थिकनेस है उसका मतलब क्या है, थिकनेस है उसका मतलब क्या है, तो भाई इसकी मोटाई आपसे कह रहा है सिंपल, ये क्या है आपकी थिकनेस, और अगर पूरी ये ले लेगा, ऊपर नीचे की जो स्ट्रिप है पूरी ले लेगा, तो ये आपकी क्या हो जाएगी, हाइट। हाइट कितनी होती है, 0.2 डी होती है। कितनी होती है दोस्त, 0.2 डी इसकी हाइट होती है। यही से डाटा देखिए जो यहीं से पूछा जाता है। बाकी आपका टैब वाशर होता है। तीसरा आपका क्या है भाई, टैब वाशर, जिसके बारे में आप जानते हो। टैब वाशर क्या होता है, जिसमें दो टैब होते हैं, दो टैब होते हैं। एक को आप क्या करते हो भाई, एक को आप मोड़ देते हो नट वाले सिरे पर और दूसरे को विपरीत दिशा में मोड़ देते हो, और नट आपका क्या हो जाता है, लॉक हो जाता है। इसी तरीके से जो आपका स्लॉटेड या गियर स्लॉटेड जो भी होता है वाशर, यानी कि उसमें क्या होता है, स्लॉट कटा होता है। इस तरीके से देख लो, इस तरीके से पूरा नहीं बना रहा हूं, इस तरीके से स्लॉट कटा होता है। तो पूछता है कि जो स्लॉटेड वाशर है ये किस तरीके से हमारे लिए मदद करता है, लॉकिंग डिवाइस में किस तरीके से मदद करता है, तो इसमें फ्रिक्शन ज्यादा होता है, जिसकी वजह से ये नट को ढीला होने से रोकता है। तो ये कुछ मेन वाशर के प्रकार हैं और इसको आप जो है लोग नोट कर लेंगे, यहाँ से प्रश्न जो है बनता है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न आपसे क्या कहा है, निम्नलिखित में से कौन सा अस्थायी फास्टनर है। बहुत ही सिंपल प्रश्न है भाई, जल्दी जल्दी उत्तर दो, ठीक है, ताकि आप यहाँ से कुछ सीख के जाओ यार। जो एक्सप्लेनेशन बता रहा हूँ इसको समझो। प्रश्न तो बहुत सिंपल है, प्रश्न तो आप कहीं भी एग्जाम में कर ले जाओगे, लेकिन एक प्रश्न से जो ये सब सारे प्रश्न बता रहा हूँ दोस्त, ये भी प्रश्न ही है, प्रीवियस ईयर परीक्षा में पूछे गए प्रश्न ही है। ये ऐसे प्रश्न पूछता है, पूछेगा प्लेन वाशर का जो एक्सटर्नल डायमीटर कितना होगा, हाइट कितनी होगी, चैम्फरिंग कोण क्या होगा, स्प्रिंग वाशर का एक्सटर्नल डायमीटर कितना होगा, टैब वाशर में कितने टैब होते हैं, टैब नटों को लॉक करने के लिए किस वाशर का प्रयोग किया जाएगा, तो नट को लॉक करने के लिए आप टैब वाशर का प्रयोग करोगे। ये सब प्रश्न है भैया, तो इस पर ध्यान दीजिए भाई। बताइए तो निम्नलिखित में से कौन सा आपका अस्थायी फास्टनर है, कौन सा अस्थायी फास्टनर है, यानी कि टेम्परेरी फास्टनर है, तो आप कहोगे जो नट एंड बोल्ट है वो आपका टेम्परेरी फास्टनर है। वेल्डिंग कैसा है दोस्त, परमानेंट। वेल्डिंग कैसा है, परमानेंट। जो रिवेटिंग है वो कैसा है, सेमी परमानेंट। कैसा है, सेमी परमानेंट।
ठीक है, नट एंड बोल्ट आपका टेम्परेरी हो गया। फोर्जिंग कैसा हो जाएगा? फोर्जिंग भी आपका परमानेंट हो जाएगा। कैसा हो जाएगा? परमानेंट। ठीक है, चलिए अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं कि शाफ्ट या पुली में कुंजी को फंसाने के लिए जो ग्रूव होता है उसे हम लोग क्या कहते हैं? स्लॉट कहते हैं, ग्रूव कहते हैं, कीवे कहते हैं, या इनमें से कोई नहीं? जल्दी से बताइए भाई। चलिए, तो अब आपको इस प्रश्न का तो उत्तर बहुत आराम से पता होगा, लेकिन मैं आपसे कुछ यहाँ पर प्रश्न पूछता हूं कि बताओ भाई, जो कीवे काटने के लिए कौन सी चीजल का प्रयोग होता है? कीवे काटने के लिए आप कहोगे कौन सी चीजल का प्रयोग होता है, तो आप बताओगे सर किसका प्रयोग होता है? क्रॉस कट चीजल। किसका प्रयोग होता है? क्रॉस कट चीजल। या आप क्या कहोगे इसी को, या आप इसी को कहोगे केप चीजल, या आप इसी को क्या कह दोगे भाई, आप इसी के कह दोगे cap chisel, cross cut chisel या केप चीजल। अब अगर इसमें हम बढ़ें आगे तो बताओ इसकी जो कटिंग एज विड्थ होती है, कटिंग एज विड्थ सिंपल लिख लो, कटिंग एज की चौड़ाई जो क्रॉस कट चीजल होती है इसमें लिखो कटिंग एज की चौड़ाई कितनी होती है, कटिंग एज की चौड़ाई जो है वो कितनी होती है, विड्थ कितनी होती है बताइए। ठीक है भैया बताइए अगर आपको पता है तो। और अगर आप यहाँ पे बताइए कि कटिंग एज की जो एंगल होता है वो कितना होता है, कटिंग एज एंगल कितना होता है किसका, क्रॉस कट चीजल का। कटिंग एज एंगल जो है किसका होता है, जो है क्रॉस कट चीजल या केप चीजल का कटिंग एज एंगल कितना होता है बताइए भाई, कोई बताइए। चलिए एक बच्चे का उत्तर आया है, बाकी किसी का उत्तर अभी तक दोस्त मुझे देखने को नहीं मिला है। ठीक है, चलिए गोलू राज का उत्तर है कितना, गोलू राज का है दस एम एम, डी एस खन्ना का खन्ना का उत्तर है जो है four to six sixteen M M. ठीक है, फोर टू कितना है भाई, four to sixteen sixteen M M. लेकिन सही उत्तर क्या होगा, फोर टू ट्वेल्व एम एम आपका हो जाएगा। कितना हो जाएगा भाई, फोर टू ट्वेल्व एम एम आपका हो जाएगा। साथ ही साथ जो इसका कटिंग एज एंगल है वो कितना होता है, तो आप कहोगे पैंतीस से सत्तर डिग्री, पैंतीस से सत्तर डिग्री होता तो है, लेकिन मैं आपसे पूछूं भैया जो कास्ट आयरन है उसके लिए कटिंग एज एंगल बताओ, कास्ट आयरन के लिए कटिंग एज एंगल बताओ किसका, क्रॉस कट चीजल का। इसी तरीके से स्टील के लिए बताओ, सब प्रश्न है भाई, स्टील के लिए बताइए, स्टील के लिए बताइए कटिंग एज एंगल बताइए, जो क्रॉस कट चीजल है इसका कटिंग एज एंगल बताइए, कास्ट आयरन के लिए बताइए और स्टील के लिए बताइए। इसके बाद आप चीजल की हार्डनेस बताओ भाई, बताइए चीजल की हार्डनेस। जिन लोगों को प्रश्न सिंपल लगता है भाई कम से कम वो कठिन प्रश्न है, इसका उत्तर दे लें। बताइए चीजल की हार्डनेस आपको बतानी है भाई, चीजल की जो हार्डनेस है वो कितनी होती है बताइए। ठीक है, 60 डिग्री कास्ट आयरन के लिए और स्टील के लिए 70 डिग्री, बिल्कुल सही है भाई, बिल्कुल सही है। ठीक है, कास्ट आयरन के लिए 60 डिग्री हो जाएगा और स्टील के लिए कितना हो जाएगा, 70 डिग्री, दिख रहा है 70 डिग्री हो जाएगा। बताओ भैया चीजल की जो हार्डनेस है, चीजल की बेसिकली अगर हम लोग हार्डनेस की बात करें तो किस हार्डनेस की बात करते हैं, कटिंग एज, जो कटिंग एज की हार्डनेस है उसकी हम लोग बात करते हैं। तो चीजल की हार्डनेस मतलब चीजल की कटिंग एज की हार्डनेस, बिल्कुल सही है भाई, तिरपन से उनसठ एच आर सी कितना हो जाएगा भाई, तिरपन से उनसठ एच आर सी। तो ये सभी क्या है भैया, ये सभी आपसे पूछे जाने वाले प्रश्न हैं। चीजल मटेरियल बता दो दोस्त, चीजल मटेरियल बता दो तो आप क्या कहोगे, हाई कार्बन स्टील, और उसके बाद क्या है भाई, उसके बाद आपका hard and tempered, hard and tempering इसकी क्या की जाती है, की जाती है। तो बताइए ये आपको समझ में आया कि नहीं। तो दोस्त इस तरीके से ऑक्टागन शेप हो सकती है या हेक्सागन शेप हो सकती है, ठीक है, ऑक्टागन शेप हो सकती है या हेक्सागोनल शेप में भी हो सकती है। तो इतने जो फैक्ट्स हैं आपको ध्यान रखना है। आईएसओ सिस्टम के अनुसार जो शाफ्ट है दोस्त वो कितने प्रकार के होते हैं बताइए, शाफ्ट भी बताइए और होल भी बताइए कि शाफ्ट कितने के प्रकार के होंगे और जो होल है दोस्त वो कितने प्रकार के होंगे, जल्दी से बताओ भैया। चलिए तो मैं बता देता हूँ, थोड़ा जल्दी जल्दी प्रश्न का उत्तर देंगे कि सिस्टम के अनुसार जो शाफ्ट के प्रकार होंगे वो होंगे 28 और होल के भी जो प्रकार होंगे वो कितने होंगे, 28। कितने होंगे भैया, 28 होंगे, ठीक है। चलिए शानदार, आगे बढ़ते हैं। तो अगला है आपका आकार की अधिकतम सीमा, आकार की अधिकतम सीमा और आकार की अधिकतम सीमा और आकार की न्यूनतम सीमा के बीच का अंतर हम लोग क्या कहलाता है, low limit, high limit, fit या टॉलरेंस। जल्दी से बताइए भाई, बहुत ही बेहतरीन प्रश्न है, बहुत ही बेहतरीन प्रश्न है कि आकार की अधिकतम सीमा और आकार की न्यूनतम सीमा के बीच का जो अंतर है, यानी कि is the difference between the maximum limit of size and the minimum limit of size, उसको हम लोग क्या कहते हैं बताइए। टॉलरेंस उत्तर दे रहे हैं भैया, बताओ क्या टॉलरेंस सही है, फिट क्यों नहीं होगा बताइए भाई, फिट क्यों नहीं होगा। सभी लोग उत्तर दे रहे हैं टॉलरेंस, फिट होना चाहिए यार मेरे हिसाब से, बताइए कोई तो सही उत्तर दे दो भाई। प्लम्बर की क्लास स्टार्ट होगी भाई, अफसर अली बताया तो दोस्त 15 मार्च के आसपास पूरी उम्मीद है 15 मार्च के आसपास शुरू हो जाएगी। भैया थोड़ा सा वेट करो अफसर भाई, मैं आपको बता चुका हूं, थोड़ा सा वेट करिए, कहा हूं तो प्लम्बर की शुरू करूंगा, बस थोड़ा सा समय आप दे दो बस, ठीक है। चलिए तो क्या हो जाएगा? चलिए सभी का उत्तर सी आ रहा है भाई, इसका मतलब मेरा कॉन्सेप्ट गलत है। नहीं, गलत नहीं है, आपका सही उत्तर क्या होगा? सही उत्तर हो जाएगा टॉलरेंस। कैसे? देखिए यहाँ पर जैसे कि टॉलरेंस है भाई, टॉलरेंस मतलब सहिष्णुता, सहिष्णुता एक समय बहुत चला था ये शब्द, ठीक है, कुछ साल पहले, टॉलरेंट और टॉलरेंस और इनटॉलरेंस। तो किसी बड़े सेलिब्रिटी थे, उनको यहाँ पर इंडिया में कैसा लग रहा था? डर लग रहा था। क्यों? क्योंकि यहाँ पे इनटॉलरेंस ज्यादा है, ठीक है। चलिए बहरहाल बाद में उनकी कई पिक्चरें आई, हिट भी हुई, कुछ फ्लॉप भी हुई, और उनको अभी डर ही लग रहा है। सोचो आम आदमी का क्या हाल होगा, जब बड़े बड़े लोगों को डर लग रहा है तो आम आदमी का क्या हाल होगा, ठीक है। चलिए अब देखिए, मान के चलिए किसी वर्कर को सॉफ्ट बनानी है कितने की, 20 एम एम की, 20 एम एम की ढेर सारी सॉफ्टें बनानी है। तो हमने उसको ये कहा भाई अब देखो वर्कर है या कैसे भी सॉफ्ट बना रहे, कोई जरूरी थोड़ी कि एकदम एग्जैक्ट 20 एम एम की बने हर बार, एकदम एग्जैक्ट जो है 20 एम एम की बने हर बार, ये कोई जरूरी तो नहीं है, ठीक है। चलिए तो हम उसको क्या कर देंगे, कुछ उसके साथ सहिष्णुता दिखाएंगे। क्या दिखाएंगे दोस्त? अगर आप समझना चाहते हो सहिष्णुता यानी कि टॉलरेंस, ये सहिष्णुता दूसरी है, ये टॉलरेंस दूसरा है, लेकिन मैं आपको समझाने के लिए कह रहा हूं। सहिष्णु मतलब किसी के साथ अच्छा व्यवहार करना। तो हम क्या सोचेंगे, भाई वर्कर है, एग्जैक्ट 20 एम एम की तो बना नहीं पाएगा, तो हम क्या कोशिश करेंगे दोस्त, हम कोशिश करेंगे कि इसको थोड़ा सा छूट दे दिया जाए, थोड़ा सा इसको इसके साथ सहिष्णुता बरत दी जाए, थोड़ा सा इसको टॉलरेंस दे दिया जाए कि भाई अगर तुम्हारा साफ्ट थोड़ा सा, मतलब ये मानो चलो मजदूर जितनी साफ्ट सही साइज की बनाएगा उसको उतने का ही पैसा मिलेगा। तो हमने क्या दे दिया, उसको टॉलरेंस दे दिया कि भाई अगर आप थोड़ा बहुत कम ज्यादा करोगे तो भी हम आपका जो साफ्ट है जो आपने बनाया है उसको हम क्या कर लेंगे, स्वीकार कर लेंगे। कितना कम ज्यादा, मैंने मान लो चलो मैंने इससे कहा कि प्लस जीरो पॉइंट जीरो टू इतना अगर आप जो है कर लेते हो, अगर इतना बड़ा रहेगा तो हम ले लेंगे, और कितना छोटा रहेगा भाई, कितना छोटा रहेगा तो आप कहोगे माइनस जीरो पॉइंट जीरो थ्री, अगर इतना छोटा रहेगा बीस एम एम से तो भी हम क्या करेंगे, ले लेंगे। तो हमने क्या कर दिया, उसको छूट दे दिया ऊपर और नीचे। तो ये अपर लिमिट हो गई, यानी कि वो मैक्सिमम कितना साफ्ट बना सकता है, मैक्सिमम कितने साइज का, तो आप कहोगे 20.02 एम एम का साफ्ट बना सकता है। कितना छोटा साफ्ट बना सकता है तो वो क्या, आप क्या कहोगे 19.97 एम एम का साफ्ट बना सकता है। तो ये हो गई मैक्सिमम लिमिट और ये हो गई लोअर लिमिट। अब इन दोनों का जो अंतर है वही क्या कहलाता है भाई, टॉलरेंस कहलाता है। वही क्या कहलाता है, टॉलरेंस। तो यहाँ पे टॉलरेंस निकाल लो, 20.02 माइनस 0.97 घटाओगे तो कितना आएगा, 0.05 mm। यही आपका क्या हो जाएगा दोस्त, यही आपका टॉलरेंस हो जाएगा। तो अपर लिमिट और लोअर लिमिट, जो साइज का अपर लिमिट है और लोअर लिमिट है उसका जो डिफरेंस है वही क्या कहा जाता है भाई, टॉलरेंस कहा जाता है। ठीक है, चलिए चलिए दोस्त आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ कि दक्षिणावर्त दिशा में घूमते वक्त कसने वाला जो बोल्ट होता है वो होता है the bolt which is tightened while rotating in the clockwise direction. किसी बोल्ट को आप क्लॉकवाइज डायरेक्शन में घुमाओ और वो कसता है, कसाव मिलता है उसको, तो आप क्या कहोगे उसमें कौन सा थ्रेड कटा है, left hand thread, right hand thread, taper thread या नन ऑफ दिस। बताओ भैया, बहुत ही अच्छा प्रश्न है। ठीक है, बहुत अच्छा प्रश्न है दोस्त, इसका उत्तर जो है बताइए। चलिए तब तक आप उत्तर दीजिए, तब तक मैं आपका एक थ्रेड का जो है फिगर बना देता हूं। ठीक है, थ्रेड का जो मैं फिगर बना देता हूं। ठीक है, देखिए ये फिगर बन रहा है, थोड़ा सा दो फिगर बनाऊंगा, अगर आप देख के बता दोगे कि बताओ भाई कौन सा राइट हैंड थ्रेड है और कौन सा लेफ्ट हैंड थ्रेड है, बताओ। दो फिगर मैं बना रहा हूँ, ठीक है, दो फिगर मैं बना रहा हूँ, बहुत ही सिंपल फिगर है। क्या अगर मैं आपसे कहूँ भाई ऐसे देख के जो है आप बता सकते हो कि कौन सा जो थ्रेड है वो लेफ्ट हैंड थ्रेड है और कौन सा जो थ्रेड है वो राइट हैंड थ्रेड है, बताइए। ये दो तरीके से जो थ्रेड है ये बने हुए हैं, बीच में एक रेखा होती है बहुत पतली सी, उसको हम लोग खींच देते हैं यहाँ पर। ठीक है, ऐसे कलर से खींचूं जो बहुत हल्का दिखे, इस कलर से। यहाँ पर क्या होती है भाई, एक बहुत पतली सी रेखा होती है, लाइन होती है, इस तरीके से बहुत पतली सी क्या होती है, लाइन होती है। ठीक है, जो हमें थ्रेड की मतलब अंदर वाले पार्ट गहराई को क्या करती है, दिखाती है। बताइए इसमें से बताओ दोस्त कि कौन सा लेफ्ट हैंड थ्रेड है और कौन सा राइट हैंड थ्रेड है। अगर बता लेंगे तो मैं मान जाऊंगा कि आप एक अच्छे छात्र हैं, और नहीं बता पाए तो ये मान जाऊंगा कि आपको मेहनत करने की जरूरत है। सेकेंड है आपका एल एच टी। ठीक है, चलिए कुछ बच्चों के जवाब जो आ रहे हैं उसको मैं लिख दे रहा हूं। ठीक है, सेकेंड है भाई क्या, एल एच टी। ठीक है, ये मैं किसी बच्चे के जवाब दे रहा हूँ, गलत भी हो सकता है सही भी हो सकता है। ठीक है, फर्स्ट लेफ्ट, अयान दास ने लिखा है first left hand second right hand, first L S T और सेकंड क्या है आर एस टी।
ठीक है, ये आया अंदाज का उत्तर है। डीके का उत्तर है first number right, first number right. ठीक है, चलो एक ही लिख देता हूं, बाकी दूसरा समझ जाना। डीएस का है फर्स्ट राइट, फर्स्ट क्या है, राइट। ठीक है भाई, चलिए अब दो तीन लोगों का उत्तर आ गया, बाकी लोग तो सो गए प्रश्न के नाम पे। प्रश्न के नाम पे कुछ बच्चे क्या होते हैं भाई, सो जाते हैं। ठीक है, चलिए अब सबसे पहले इसको समझिए जो प्रश्न पूछा है कि क्लॉकवाइज डायरेक्शन में, क्लॉकवाइज डायरेक्शन में अगर आपका क्या हो भाई, बोल्ट क्लॉकवाइज डायरेक्शन, यानी कि घड़ी की सुई देखो ऐसे घूमती है ना, ऐसे तो घूमती है, तो अगर इस दिशा में घुमाने पर, घड़ी की सुई की दिशा में घुमाने पर बोल्ट आपका अंदर की ओर जाए तो ऐसा भाई कसेगा कब, जब अंदर की ओर जाएगा, खुलता कब है, जब बाहर आता है। तो ऐसा थ्रेड आपका क्या कहलाता है भाई, ऐसा थ्रेड आपका कहलाता है दाएं हाथ का चूड़ी, यानी कि राइट हैंड थ्रेड। क्या कहलाता है, राइट हैंड थ्रेड कहलाता है। अब देखो भाई, जो राइट हैंड थ्रेड का स्लोप होता है, जब आप ध्यान से देखोगे तो थ्रेड क्या होती है, किसी न किसी डायरेक्शन में झुकी होती है। जैसे कि मान के चलो ये इधर झुकी है, ये इधर झुकी हुई है, तो ये राइट डायरेक्शन में झुकी हुई है, और ये क्या है, ये लेफ्ट डायरेक्शन में झुकी हुई है। तो जो राइट हैंड थ्रेड है भाई, राइट हैंड थ्रेड बताओ उसका क्या होगा, सीधा होगा, राइट डायरेक्शन में झुकी होगी या लेफ्ट डायरेक्शन में झुकी होगी, बताइए। Right hand thread right direction में या right hand thread left direction में झुकी होगी। तो आप क्या कहोगे भाई, ये आपकी कौन सी थ्रेड है दोस्त, ये है आपकी आर एस टी यानी कि राइट हैंड थ्रेड, और ये आपकी क्या है, ये है आपकी एल एस टी यानी कि लेफ्ट हैंड थ्रेड। ये जो झुकी होती है भाई, इसको हम लोग क्या बोलते हैं, इसको हम लोग बोलते हैं स्लोप। क्या बोलते हैं भाई, इसको बोलते हैं स्लोप। और राइट हैंड थ्रेड का जो स्लोप होता है वो लेफ्ट साइड में होता है, लेफ्ट साइड में, और जो लेफ्ट हैंड थ्रेड का जो स्लोप होता है वो क्या होता है, राइट साइड में। बाकी पार्ट्स के बारे में आप जानते होंगे। ये सबसे जो ऊपरी वाला भाग है इसको हम लोग क्या बोलते हैं भाई, क्रेस्ट। क्या बोलते हैं, क्रेस्ट। सबसे नीचे वाला जो पार्ट होता है इसको हम लोग क्या बोलते हैं, रूट। क्रेस्ट और क्रेस्ट और रूट, क्रेस्ट और रूट को जो मिलाने वाला पार्ट होता है इसको हम लोग क्या बोलते हैं, फ्लैंक। ठीक है, यहां पर रूट से की जो लंबवत दूरी होती है, क्रेस्ट से रूट तक की जो लंबवत दूरी, यहां पर ये दूरी देखो क्या थी, कोणीय दूरी थी, तो उस पार्ट को हम लोग क्या बोल रहे थे, फ्लैंक बोल रहे थे। अब यहां से देखो क्रेस्ट से रूट तक की जो लंबवत दूरी है वो हम लोग क्या कहलाती है, वो आपको कहलाती है थ्रेड डेप्थ। क्या कहलाती है भाई, थ्रेड डेप्थ कहलाती है। और ये आपका स्लोप का कोण होता है। और बताइए इसमें से क्या देख सकते हो, यहां से देखो जो क्रेस्ट से डायामीटर जाता है, जो क्रेस्ट से डायामीटर जाता है उसको हम लोग क्या बोलते हैं भाई, उसको हम लोग बोलते हैं मेजर डायामीटर। क्या बोलते हैं, मेजर डायामीटर।
और जो आपका रूट से डायामीटर जाता है, रूट से, उसको हम लोग क्या बोलते हैं भाई, उसको हम लोग बोलते हैं माइनर डायामीटर। क्या बोलते हैं उसको हम लोग बोलते हैं माइनर डायामीटर, ठीक है। और इनके बीच में से जहां पर आपकी जो पिच और जो थ्रेड की डेप्थ है, पिच और जो थ्रेड विड्थ है वो बराबर हो जाती है, इसके बीच में से कहीं जाता है क्या, इसके बीच में से कहीं से जाता है पिच डायामीटर, ठीक है। यानी कि जो आपका मेजर डायामीटर है, माइनर डायामीटर है, उसके बीच में से कहीं जाता है आपका पिच डायामीटर। अब यहीं से मैं आपसे पूछता हूं भैया कि जो माइनर डायामीटर निकालने का फार्मूला होता है वो क्या होता है, किसी को पता है तो बताइए। माइनर डायामीटर, माइनर डायामीटर निकालने का जो फार्मूला है वो क्या होता है बताइए, ठीक है भाई। देखो सिंपल सी बात है दोस्त, प्रश्न में दम नहीं रहता, आप भी प्रश्न पढ़ते रहते हो, वही किताब से रट्टा मार देते हो, लेकिन दम किसमें होता है, दम होता है एक्सप्लेनेशन में, कि कुछ एक्स्ट्रा जो मैं आपको दे सकूं जहां से प्रश्न बनता है। और ये सभी पॉइंट्स ऐसे हैं भाई जहां से क्या होता है आपके प्रश्न पूछे जाते हैं। माइनर डायामीटर निकालने का फार्मूला होता है major diameter, major diameter minus, minus आप क्या कर दोगे, two into depth, two into क्या कर दोगे, डेप्थ, यानी कि गहराई, टू इंटू गहराई। तो ये आपका क्या होगा भाई, ये आपका होगा माइनर डायामीटर। ये आपका क्या होगा दोस्त, ये होगा आपका माइनर डायामीटर। और ये भी जो प्रश्न है परीक्षा में पूछा गया है, ठीक है। Major diameter minus two P नहीं होता भैया, पिच नहीं होता, ये टू डी होता है, डेप्थ। आप डेप्थ को आप चाहे जैसे लिखो, चाहे पी से लिखो, चाहे आर से लिखो, चाहे सी से लिखो। टू इंटू क्या होता है, डेप्थ, पिच नहीं होता। Major diameter minus two into depth, ठीक है। चलिए depth of pitch, depth of pitch क्या होता है भाई, डेप्थ, डेप्थ ही होता है, डेप्थ ऑफ पिच नहीं होता। डेप्थ, डेप्थ होता है चूड़ी की गहराई। तो major diameter minus two into depth यानी कि चूड़ी की गहराई। आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। बताइए, अब थोड़ा जल्दी करेंगे दोस्त क्योंकि हमारी क्लास का समय हो रहा है, कि बटरेस थ्रेड में प्राप्त चूड़ी का प्रकार है। तो आप कहोगे बटरेस थ्रेड में भैया ऐसी चूड़ी होती है इस तरीके से, इस तरीके से। एक होती है आपकी जीरो, ये वाली कोई एंगल नहीं होता, कहीं कहीं पर 90 डिग्री लिखा रहता है, लेकिन कहीं कहीं जीरो लिखा रहता है। और ये वाला एंगल क्या होता है, मायने रखता है। तो आप क्या कहोगे, एक और जीरो डिग्री तथा दूसरी ओर 45 डिग्री की आनति, यानी कि क्या होती है भाई, एक और जीरो डिग्री और दूसरा ओर क्या होता है, 45 डिग्री की जो है होती है। तो ऑप्शन डी यहां पर सही हो जाएगा। यूज कहां पर होता है, तो आप कहोगे लार्ज वाइस के स्पिंडल पर। कहां पर होता है, तो आप कहोगे लार्ज वाइस के स्पिंडल पर।
लार्ज वाइस के स्पिंडल पर जो है इसका उपयोग बटरेस थ्रेड का किया जाता है। अगला है लेथ मशीन में कौन सा स्क्रू थ्रेड प्रयोग किया जाता है? भाई देखो लेथ मशीन का जो ये लीड स्क्रू है कुछ ऐसा ही तो होता है, दिख रहा होगा, ठीक है। ये जो लेथ मशीन का लीड स्क्रू है कुछ ऐसा ही तो होता है। तो बताइए इस पर कौन सा थ्रेड प्रयोग किया जाता है? तो आप कहोगे कि थ्रेड। बहुत ही सिंपल प्रश्न है। तो भाई एक थ्रेड कैसा होता है बताइए, आप लोगों ने पढ़ा तो होगा, देखा तो होगा कि एक थ्रेड जो होता है वो कैसा होता है। तो आप कहोगे सर जैसा आप बना रहे हैं कुछ ऐसा ही होता है, ठीक है, इस तरीके का कैसा होता है भाई बताइए। तो आप कहोगे ऐसा ही होता है जैसा मैंने बनाया है। अब मैं आपसे कहूं इसका जो क्रेस्ट है, क्रेस्ट की भाई क्या है, कुछ ना कुछ मोटाई है। क्रेस्ट की क्या है, कुछ ना कुछ मोटाई है। अच्छा मैं आपसे कहूं दोस्त कि पिच क्या होगा, तो आप कहोगे जिस पॉइंट पे आप यहां लेंगे उसी पॉइंट पर आप यहां लेंगे, यही जो दूरी हो जाएगी यही क्या हो जाएगी, पिच हो जाएगी। अब मैं आपसे अगर पूछूं कि इसका जो एक क्रेस्ट है भाई, इसका निकालने का फार्मूला बताओ, ये जो क्रेस्ट है ये कितना है, ये जो क्रेस्ट है आपका ये कितना है बताइए। और आपका ये जो रूट है, आपका ये जो रूट है ये कितना है ये आप बताइए। बताइए भाई कोई लोग जल्दी से जवाब दीजिए। Zero point seven five D नहीं होता दोस्त, zero point seven five D नहीं होता, ठीक है, ठीक है। चलिए घायल शिकारी, गजब भाई गजब, ठीक है दोस्त। दोस्त इधर पढ़ाई पे ध्यान दो यार, क्या मतलब खर्ची कर दो। चलो चलिए जवाब किसी का नहीं आ रहा है भाई, ठीक है। दो दांतों के बीच की दूरी को पिच कहते हैं, वही तो मैं कह रहा हूं, दो दांतों के बीच की दूरी को पिच कहते हैं। लेकिन आप कैसे मानोगे कि दांता यहां से स्टार्ट है कि यहां से स्टार्ट है? दांते पर आप, टीथ पर आप कोई भी पॉइंट लो, चाहे आप यहां पर ले लो, चाहे यहां ले लो, चाहे यहां ले लो, चाहे यहां ले लो, चाहे यहां ले लो, वही वही जो पॉइंट है वो दूसरे टीथ पर लेना चाहिए। जैसे कि आप, मैंने क्या लिया, ये वाला पॉइंट, ये एक टीथ है, एक टीथ ये वाला है, तो मैंने इसका ये पॉइंट लिया, तो दूसरे का क्या ये वाला पॉइंट ले लूंगा, क्या दूसरे का क्या ये वाला पॉइंट ले लूंगा? नहीं, दूसरे का भी वही पॉइंट लूंगा। तो टीथ के बीच की दूरी होती है, लेकिन सेम पॉइंट पर आप उसी पॉइंट पर जो दूरी लोगे, पहले पहले टीथ पर जिस पॉइंट पे लिया है जहां से दूरी मेजर किया है, अगले टीथ पर भी उसी पॉइंट पर भी आप पर ही आप क्या लोगे, दूरी लोगे, ठीक है। चलिए नहीं भाई गलत है एक बार, ठीक है। क्या होगा, ये होगा आपका, किसी को उत्तर नहीं है, zero point three seven P. जो ये क्रिस्ट की चौड़ाई होती है और होती है और आगे आगे होती है और ज्यादा, इसको लिख लो zero point three seven zero seven, पूरा लिख लो भाई, जीरो पॉइंट क्या होती है, three seven zero seven P. और जो रूट होती है आपकी ये भी कितनी होती है, zero point three seven zero seven P. ठीक है भाई, तो ये आपको ध्यान रखना है किससे, एकमे थ्रेड से। अब देखो एकमे थ्रेड क्या है, तो आप कहोगे स्क्वायर थ्रेड जो था, क्या था भाई, जो स्क्वायर थ्रेड था, स्क्वायर थ्रेड को मॉडिफाई करके यानी कि उसमें परिवर्तन करके क्या बनाया गया, एकमे थ्रेड बनाया गया। ठीक है, जैसे कि आप लोगों ने देखो पहले दूसरे मोबाइल थे, फिर अच्छे मोबाइल आए अपडेट करके मॉडिफाई करके, उसी तरीके से स्क्वायर थ्रेड को मॉडिफाई करके क्या बनाया गया, एकमे थ्रेड बनाया गया। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। आईएसओ मैट्रिक थ्रेड का जो कोण होता है ये कितना होता है भाई बताइए। मीट्रिक थ्रेड का जो कोण होता है वो कितना होता है भाई बताइए। जल्दी जल्दी प्रश्न का जवाब दो भैया, जल्दी जल्दी प्रश्न का जवाब दो। तो आप कहोगे आईएसओ मीट्रिक थ्रेड का जो कोण होता है वो कितना होता है, 60 डिग्री होता है। 60 डिग्री। ये कितना होगा, ये जो थ्रेड है कितना होगा, 60 डिग्री होगा। और बताइए इसकी जो हाइट रखी जाती है वो कितनी रखी जाती है, हाइट। ठीक है भाई, यहां से जो हाइट रखी जाती है कितनी रखी जाती है बताइए भाई। आप लोगों को बहुत सिंपल सिंपल प्रश्न लगता है, तो कुछ ये भी एक्सप्लेनेशन जो है या जो अदर प्रश्न भी आपसे कठिन प्रश्न मैं कैसे करवाता हूँ, कठिन प्रश्न मैं आपको करवाता हूँ एक्सप्लेनेशन से। तो बताइए जो मीट्रिक थ्रेड है उसका कोण तो होगा 60 डिग्री, लेकिन अगर आपसे पूछे इसका जो हाइट है वो कितना होगा। जैसे कि मैं आपसे एक थ्रेड और बना दे रहा हूं, वी थ्रेड भी बना दे रहा हूं। वी थ्रेड का बताइए भैया, वी थ्रेड का बताइए कितना होगा, बताइए ये कितना होगा, ये जो ये है ये कितना होगा, इसका बताइए कितना होगा, और इसकी जो हाइट है ये जो है कितनी होगी, स्क्वायर थ्रेड का भी बताइए। बताइए दोस्त, zero point six one four P बिल्कुल सही है भाई, क्या है, बिल्कुल सही है। क्या हो जाएगा, इसकी जो हाइट होती है मीट्रिक थ्रेड की zero point six one four P, क्या होती है, zero point six one four P. P वही होती गई भैया, क्रेस्ट से क्रेस्ट तक की दूरी ले लो या रूट से रूट तक की दूरी ले लो। इसका बताइए तो आप क्या कहोगे, इसका होगा 0.5 पी और ये भी कितना हो जाएगा 0.5। ये देखो हाइट में कुछ चीजें और जुड़ती हैं लेकिन वो एक्सप्लेन नहीं कर रहा हूं मैं अभी के लिए, आप इतना जानो हाइट 0.5 पी और जिसके टीथ की चौड़ाई रहेगी वो कितनी रहेगी 0.5 पी। जबकि इसके एकमे थ्रेड में क्या था, एकमे थ्रेड में था 0.3707 पी। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ कि पेंच जैक में किस प्रकार के थ्रेड का उपयोग किया जाता है। तो आप कहोगे स्क्रू थ्रेड में, जो आपका स्क्रू जैक है, स्क्रू जैक में किस थ्रेड का प्रयोग किया जाएगा, बहुत ही सिंपल प्रश्न है भाई। तो स्क्रू जैक में आप कौन से थ्रेड का प्रयोग करते हो, स्क्वायर थ्रेड का प्रयोग करते हो। किसका प्रयोग करते हो भाई, स्क्वायर थ्रेड का जो है आप प्रयोग करते हो।
अगले प्रश्न की तरफ बढ़ें तो बताइए निम्नलिखित में से कौन सी जो थ्रेड होती हैं, कौन सी चूड़ियां जो होती हैं समलंबी होती हैं। Which of the following threads are trapezium या ट्रेपेजाइडल। तो आप क्या कहोगे भाई, समलंब कौन बनाता है? ऐसे समलंब चतुर्भुज कैसा होता है? तो आमने सामने की भुजाएं समांतर होती हैं और ये वाली क्या होती हैं, समांतर नहीं होती हैं। तो बताओ ऐसे कौन सा थ्रेड बनता है भाई, बताइए ऐसे कौन सा थ्रेड अभी आपने बनाया था। देखिए ये ये कौन सा थ्रेड आपने बनाया था, तो आप कहोगे एक में थ्रेड बनाया था। तो आपसे पूछे कौन सी थ्रेड ट्रेपेजाइडल होती है, तो आप क्या कहोगे, आप क्या कहोगे भाई, एक में थ्रेड जो होती है वो ट्रेपेजाइडल होती है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। बताओ भैया जो हॉर्निंग अलाउंस है वो कितना रखा जाता है। हॉर्निंग अलाउंस आपको बताना है मेरे भाई, 0.01 से 0.02 mm, 0.05 से 0.10, और यहाँ पर ये ऑप्शन ही मान के चलो गलत है। ठीक है, अगला है 0.005 टू 0.01 mm। देखो ये हॉर्निंग आपका पूरा प्रोसेस दिखाया गया है। ये आपका हॉर्निंग टूल होता है और इसमें क्या लगी होती है, हॉर्निंग स्टिंग लगी होती है। और सिलेंड्रिकल सरफेस पर इंटरनल, ज्यादातर इंटरनल पे प्रयोग की जाती है। इंटरनल सिलेंड्रिकल सरफेस की फिनिशिंग के लिए हम लोग क्या करते हैं भाई, हॉर्निंग का उपयोग करते हैं। ठीक है, ये यहाँ पे ड्राइविंग मोटर है, यूनिवर्सल जॉइंट्स हैं जो किसी भी दिशा में घूम सकते हैं, माइक्रोमीटर एडजस्टमेंट है, यहाँ से आप एडजस्टमेंट कर सकते हो। ये आपकी हॉर्निंग स्टिक है, ये आपका वर्क है। Rotating, rotation of honing tool, तो हॉर्निंग टूल देखिए ऐसे घूम रहा है। ठीक है, तो ये आपका क्या हो जाएगा भाई, क्या हो जाएगा, आशीष ठेला वाला राम यादव का उत्तर सही है, 0.01 टू 0.02 mm। ठीक है भाई, इसको तो लिख लिया। और भी अलाउंस बताइए मेरे भाई। चलो आप हमको लैपिंग अलाउंस बता दो, लैपिंग अलाउंस, लैपिंग अलाउंस बताइए। ठीक है भाई, और कौन सा, फाइलिंग अलाउंस बताइए, फाइलिंग अलाउंस बताइए। और कौन सा बताएंगे, स्क्रैपिंग अलाउंस बताइए, स्क्रैपिंग अलाउंस बताइए। ठीक है, रीमिंग अलाउंस बताइए, जल्दी जल्दी आप लिखती रहिए। रीमिंग अलाउंस, रीमिंग अलाउंस बताओ भाई, बताइए। कुछ अलाउंस हैं ये आपको बताने हैं, देखते हैं कितने लोग इस प्रश्न का जवाब जो है सही दे पाते हैं। ठीक है, फाइल 095, ठीक है, 15 का ए, 15 का ए तो भाई बिल्कुल सही है। अब आगे की ये जो प्रश्न है इसका बताइए। ठीक है, चलिए देखिए लैपिंग अलाउंस कितना होता है, 0.005 से 0.01 mm आपका होता है। फाइलिंग अलाउंस कितना होता है, 0.025 से 0.5 mm आपका होता है। स्क्रैपिंग अलाउंस कितना होता है, 0.1 से कितना होता है, 0.4 mm आपका होता है। रीमिंग अलाउंस कितना होता है, प्लस माइनस 0.005 mm आपका होता है। ठीक है भाई, बिल्कुल। देखिए ज़्यादातर लोगों के बच्चे जो है, जो उत्तर है वो सही है। स्क्रैपिंग यार नहीं है, इतना नहीं होता भाई। स्क्रैपिंग होता है 0.01 से 0.1 से 0.4। लैपिंग का उत्तर भी कुछ लोगों का गलत है, कुछ लोग का सही है। ठीक है, हो सकता है डाटा आपका अलग अलग हो, लेकिन ये ज़्यादा मेरे हिसाब से क्या है, एक्यूरेट है। तो इसको भी आप क्या करोगे भाई, याद रखोगे। अब बताओ जो लैपिंग है, लैपिंग हो गया या जैसे कि आपका ग्राइंडिंग हो गया, हॉर्निंग हो गया, इसमें आप फिनिशिंग करते हो तो किसी न किसी एब्रेसिव का तो दोस्त उपयोग करोगे, किसी न किसी एब्रेसिव का उपयोग करोगे। बताइए तो लैपिंग में आप किस एब्रेसिव का उपयोग करते हो, तो आप कहोगे बोरोन कार्बाइड या बोरान कार्बाइड, बोरान कार्बाइड। ठीक है भाई, तो ये आप क्या करोगे, इतने जो पॉइंट्स हैं ये आप ध्यान रखो। चलिए आगे बढ़ते हैं। चलो भाई देख लेना स्क्रैपिंग अलाउंस कितना क्या होता है, अपना देखते रहना स्क्रैपिंग अलाउंस कितना होता है। ठीक है, चलो भाई यहाँ पे एक बच्चा बता रहा है 0.05 से 0.07 mm। ठीक है भैया, तो आप लोग इसको अपना देखना कितना दिया है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं कि निम्नलिखित में से किस प्रक्रिया में टूल की घूर्णन क्रिया का उपयोग करके ठोस धातु में वृत्ताकार छिद्र का निर्माण किया जाता है। ध्यान से प्रश्न को पढ़ना भाई। In which of the following process a circular hole is made in a solid metal by using the rotating, rotating action of tool. ठीक है, तो अब बताइए किसका उपयोग किया जाएगा, बोरिंग का, काउंटर बोरिंग का, ड्रिलिंग का या रीमिंग का। ठीक है भाई, जल्दी से बताना भाई। चलिए 16 का उत्तर भैया जल्दी जल्दी दीजिए। अब 4-5 मिनट के अंदर हम लोग अपनी क्लास को शुरू कर रहे होंगे, क्योंकि दूसरी क्लास का जो समय है वो हो रहा है। ठीक है, चलिए तो क्या हो जाएगा आपका ड्रिलिंग। देखिए यहाँ पर किसी भी तरह के छिद्र के छिद्र को बड़े करने की बात नहीं कही गई है। किसी भी तरह का देखो रीमिंग से आप होल नहीं कर सकते, रीमिंग से छिद्र को थोड़ा साइज उसका बड़ा कर सकते हो, और फिनिशिंग कर सकते हो। लेकिन अब नया होल आपको बनाना है, वृत्ताकार छिद्र बनाना है किसी रोटेटिंग टूल से, तो आप क्या करोगे भाई, ड्रिलिंग ही तो करोगे। और सामान्य प्रक्रिया के लिए जो नॉर्मल ड्रिल का कोण होता है, normal drill angle, drill cutting edge angle होता है, या जिसे आप लोग लिप एंगल भी बोलते हो, वो कितना होता है भाई, 118 डिग्री। ये भी क्या कर लेना, नोट कर लेना। अगला है फीड रेट और ड्रिल किए जाने वाले पदार्थ के प्रकार के बीच सही संबंध का चयन करें। अब देखो सिंपल सी बात ध्यान रखो भाई, कठोर पदार्थ जितना होगा, जितना आपका मटेरियल हार्ड होगा उतना आप क्या रखोगे, फीड कम रखोगे। जितना मटेरियल आपका, जैसे जैसे मटेरियल आपका हार्ड होता जाएगा फीड का मान कम होता जाएगा। मैं डायरेक्ट बता दे रहा हूं, यही क्या है, सही है। कठोर पदार्थ के लिए जो फीड का मान क्या होता है, कम होता है। और फीड की जो यूनिट है भाई वो क्या होगी, तो यूनिट होगी आपकी एम एम पर रिवोल्यूशन। क्या होगी यूनिट आपकी होगी एम एम पर रिवोल्यूशन, आपकी जो यूनिट है वो हो जाएगी। फीड निकालने, फीड निकालने का कोई फार्मूला बता दीजिए भैया। फीड निकालने का जो फार्मूला है वो आप यहाँ पे लिख दीजिए। फीड कैसे निकालेंगे अगर किसी को पता है तो बताइए। चलिए तब तक अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं कि ट्विस्ट ड्रिल जो है वो किससे बनी होती है, हाई स्पीड स्टील से, एल्यूमिनियम और बहुत सिंपल प्रश्न है भाई, जल्दी से इसका उत्तर बताइए, जल्दी से दोस्त क्या करिए इसका उत्तर बताइए। ठीक है, फीड देखिए आपका होता है छिद्र की गहराई, छिद्र की गहराई बटे आपका क्या हो गया समय, इंटू आप क्या कर लो आरपीएम यानी कि राउंड पर मिनट, बटे आप क्या कर लो, आप कर लो आरपीएम, क्या कर लो भाई आरपीएम आप कर लो, तो यही आपका क्या हो गया, यही आपका फीड हो गया। और ट्विस्ट ड्रिल किससे बनी होगी भाई, हाई स्पीड स्टील से बनी होती है। किससे बनी होती है, हाई स्पीड स्टील से। सिंपल प्रश्न था। अगला है मृदु स्टील प्लेट पर 25 एमएम व्यास के ड्रिल से ड्रिलिंग के लिए चक्र प्रति मिनट कितने होंगे जब अनुशासित कटिंग स्पीड यानी कि कटिंग स्पीड आपकी कितनी है, 25 मीटर प्रति मिनट है। तो V इक्वल टू आपको पता है क्या होगा, पाई डी एन अपान 1000 हो जाएगा। यहां से आप एन निकालोगे दोस्त तो क्या हो जाएगा, V इंटू वन थाउजेंड बटे क्या हो जाएगा, पाई डी हो जाएगा। V आपका कितना दिया है 25 इंटू आप क्या कर दो वन हजार, एक हजार बटे आप यहाँ पे पाई क्या करोगे 22 बटे सात करोगे तो सात ऊपर चला जाएगा, इंटू क्या हो जाएगा आपका यहाँ पे डी, डी कितना है 25। आप इसको सॉल्व कर लो दोस्त, आपका जो एन आएगा वो कितना आएगा, लगभग लगभग 318 आरपीएम के आसपास आएगा। कितना आएगा भाई, 318 आरपीएम के आसपास आएगा। और यही आपका जो उत्तर है वो क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। क्या हो जाएगा भाई, यही आपका जो उत्तर है वो आपका सही हो जाएगा। ठीक है दोस्त, अब बताइए एक सेंट्रल ड्रिल के ड्रिल बिंदु का जो कोण है वो कितना होता है।
बताइए, इस प्रश्न का उत्तर दीजिए, बहुत ही सिंपल प्रश्न है। और इसके बाद हम लोग अपने प्रश्न को जो है सॉल्व तो किया भाई, सॉल्व तो किया दोस्त, अब कैसे सॉल्व करूं बताओ। इस प्रश्न का उत्तर देंगे और उसके बाद हम लोग अपनी इस प्रश्नों की श्रृंखला को खत्म कर रहे होंगे भाई। चलिए 118 नहीं होता भैया, जो सेंट्रल ड्रिल का ड्रिल बिंदु कोण होता है वो कितना होता है, 120 डिग्री होता है। कितना होता है दोस्त, 120 डिग्री होता है, ठीक है। चलिए तो आज की क्लास दोस्त यहीं तक। एक बार आपको क्लासेस का एक्सप्लेनेशन बढ़िया लगा होगा तो एक बार क्लास को देखना जरूर, और जो भी टॉपिक्स यहाँ पे एक्सप्लेन करके बताए भाई, यहाँ से क्या बनते हैं, प्रश्न बनते हैं, तो इन टॉपिक्स को आप जरूर एक बार क्या करना दोस्त, याद रखना। ये सारे जो प्रश्न हैं जो मैंने एक्सप्लेन किए, ये सारे प्रश्न जो है आपसे पूछे जाते हैं। थ्रेड वाला भी जो प्रश्न है ये आपसे बार बार परीक्षाओं में पूछा जाता है, ठीक है। ये जो टॉलरेंस है ये भी आप ध्यान रखना। यहाँ पर जो चीजल से जो मैंने आपको फैक्ट बताए ये भी आप क्या करना भाई, याद रखना, ठीक है। यहाँ पर जो वासर के बारे में बताया ये सभी क्या है भाई, प्रश्न है, बहुत बेहतरीन प्रश्न यहाँ से बनते हैं। तो जो भी आपको बताया जाए दोस्त आप यहाँ पर इसको ध्यान रखोगे। क्वार्टर से जो बताया इसको ध्यान रखोगे, जो की से आपको बताया ये वाला एक्सप्लेनेशन ये भी आप क्या करोगे, ध्यान रखोगे बेहतरीन तरीके से। जो बच्चे बीच में लाइव में देर में आते हैं वो एक बार उन सारे क्लासेस को अगर देर से आया करें जो उसको फिर से पीछे से क्या किया करें, देख लिया करें एक बार, ठीक है भाई। थ्योरी कितना क्वेश्चन रहेगा दोस्त उसका सिलेबस देखूंगा तो फिर मैं आपको बताऊंगा, ठीक है गोलू राज भाई, ठीक है। हाँ क्लास भाई डेली चलता है टू टू पी एम पर, मंडे टू सैटरडे आपका जो क्लास चलता है, संडे को आपका क्लास ये वाला नहीं चलता है। तो क्लास से जुड़ने के लिए दोस्तों आपका बहुत बहुत धन्यवाद। उम्मीद करता हूँ आपको क्लास पसंद आई होगी। पसंद आई हो तो क्लास को लाइक करिएगा, शेयर करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल सब्सक्राइब जरूर करिएगा ताकि नेक्स्ट वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। आज की क्लास में इतना ही। क्लास से जुड़ने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।